फाइनली जो बातें सामने आ रही थी adipurush को लेकर वही हुआ। adipurush की टीम ने जो क्रिटिसिज्म उन्हें जनता से मिला उसको अच्छे खासे तरीके से डिफेंड करने की कोशिश की। ओम राउत ने कहा कि हमने फिल्म बहुत अच्छी बनाई है, थ्री डी में बनाई है, मैं बिना थ्री डी इस फिल्म को दिखाना नहीं चाहता था, हमने एनिमेशन भी अच्छा किया है, हमारा वीएफएक्स भी अच्छा है। ये सारी बातें public को जवाब देते हुए ओम राउत जो कि adipurush के डायरेक्टर है, उन्होंने ये सारी बातें कही थी। इसी बीच खबर आ रही थी कि टी सीरीज में एक बड़ी मीटिंग चली है और adipurush की release date को पोस्टपोन करने की बात की जा रही है क्योंकि फिल्म का वीएफएक्स अच्छा नहीं है, वीएफएक्स पर रीवर्क करना पड़ेगा इसीलिए। तब फिल्म के टीम मेंबर्स ने कहा था कि ऐसा कुछ नहीं है, फिल्म जो है तय तारीख को ही release होगी, जनवरी 2023 में ही इस फिल्म को release किया जाएगा। लेकिन अब फाइनली adipurush के मेकर्स ने इस फिल्म को पोस्टपोन कर दिया है। फिल्म को अब जनवरी में नहीं, मई के बाद release करने की बात चल रही है। टी सीरीज जो फिल्म का प्रोड्यूसर है, prabhas जो फिल्म के लीड एक्टर है और ओम राउत जो इस फिल्म के डायरेक्टर हैं, इन सभी में कई राउंड्स ऑफ मीटिंग चले, कई डिस्कशन हुए और फाइनली टीम ने डिसाइड किया है कि इस फिल्म को जनवरी में release नहीं किया जाएगा, समर्स 2023 में release किया जाएगा। हालांकि इस फिल्म की release को पोस्टपोन क्यों किया गया है, इस पर मेकर्स ने बहाना ये दिया है कि उस दौरान दूसरी कुछ फिल्में हैं बड़ी जो release हो रही है, इसीलिए हम क्लैश नहीं चाहते हैं। वहीं कहा यह जा रहा है कि इस टीम ने टाइम इसलिए लिया है ताकि वीएफएक्स पर रिवर्क किया जाए, नहीं तो जो 400 करोड़ लगाए हैं वो भी डूब जाएंगे, इसीलिए अब इन 400 करोड़ को बचाकर इनसे और पैसा कैसे कमाया जाए, adipurush को पोस्टपोन कर दिया गया है। फिल्म का सिर्फ वीएफएक्स ही मेकर्स का डर नहीं था, डर इस बात का भी था कि माहौल इस फिल्म को बॉयकॉट करने का चल रहा है। फिल्म के कई अवतार में, फिल्म में राम भगवान, सीता, हनुमान जी और रावण को जिस तरीके से दिखाया है उसमें भी चेंजेस करने पड़ेंगे। और तो और फिल्म के एक्टर saif ali khan को लेकर भी कई सारे विवाद सामने हैं। ऐसे में मेकर्स ने फिलहाल के लिए इस फिल्म को टाल दिया है, ये फिल्म पोस्टपोन हो चुकी है।